हेलो दोस्तों, phd का एक नया नोटिफिकेशन स्टार्ट हो गया है जो कि nit delhi से है। दोस्तों, उन्होंने काफ़ी सारे सब्जेक्ट के लिए आवेदन मांगे हैं और उन्होंने फुल टाइम पार्ट टाइम के लिए आवेदन मांगे हैं, जिसके अंदर की फुल टाइम फेलोशिप के साथ में है, फुल टाइम पार्ट टाइम और विश्वविद्यालय स्कीम, सेल्फ फाइनेंस और पार्ट टाइम स्पॉन्सर्ड सभी के लिए आवेदन है। और ये एप्लीकेशन फॉर्म आप गूगल फॉर्म के माध्यम से फिलअप कर सकते हैं, आपको ऑनलाइन ही फॉर्म फिलअप करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने डिपार्टमेंट्स की डिटेल्स दी है, तो जिसके अंदर की civil engineering, computer science and engineering, electrical engineering, electronics communication and engineering, mechanical engineering, applied science के अंदर इन्होंने फिजिक्स, मैथमेटिक्स, केमिस्ट्री, टोटल छः डिपार्टमेंट के अंदर इन्होंने आवेदन मांगे हैं। और दोस्तों इन्होंने बताया कि आपको किस प्रकार से आवेदन करना है। सबसे पहले यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस की बात की है इन्होंने, एक हज़ार रुपये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी और पाँच सौ रुपये S C S T P W D category वालों के लिए रहेगी। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपको हार्ड कॉपी सेंड करने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों लास्ट डेट की बात करें तो उन्नीस मई इसकी लास्ट डेट रहेगी और आपको किस प्रकार से फॉर्म फिलअप करना है वो हम आपको आगे दिखाएंगे। यहाँ पर दोस्तों इन्होंने डिपार्टमेंट और उनके ब्रॉड रिसर्च एरिया बताए हैं, जिसके अंदर कि आप देख सकते हैं डिपार्टमेंट ऑफ सिविल इंजीनियरिंग के अंदर आप देख सकते हैं कि ब्रॉड एरिया ऑफ रिसर्च यहाँ पर दिए हुए हैं, तो जिसके अंदर आप अपनी रिसर्च कर सकते हैं। ऐसे ही इन्होंने सभी डिपार्टमेंट के लिए दी हुई है, तो आप अच्छे से रीड आउट कर लीजिएगा, जिसके अंदर भी आप अप्लाई करना चाहते हैं। आगे इन्होंने कुछ और इन्फॉर्मेशन बताई है। आगे eligibility की बात करें तो इन्होंने सभी के लिए अलग अलग eligibility है। तो यहाँ पर इन्होंने जिस स्कीम के हिसाब से बताया है, कैटेगरी बताई है, तो आप देख सकते हैं फुल टाइम इंस्टीट्यूशन फेलोशिप के साथ में phd पार्ट टाइम और phd अपनी खुद की जो आपकी फेलोशिप हो, जैसे कि C I S I, U G C से, और आप फुल टाइम सेल्फ फाइनेंस हो या पार्ट टाइम स्पॉन्सर्ड हो या किसी विश्वविद्यालय स्कीम के अंडर में हो, तो इस प्रकार से आप आवेदन कर सकते हैं। अब इन्होंने यहाँ पर eligibility की बात करें तो फुल टाइम इंस्टीट्यूशन असिस्टेंटशिप के साथ में यहाँ पर बताया है कि आपके पास में मास्टर डिग्री होनी चाहिए इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के अंदर सिक्सटी परसेंट मिनिमम मार्क्स के साथ में six point five C G P हो आपकी, और आपके पास में गेट स्कोर होना चाहिए, ये मैंडेटरी है। को इंस्टीट्यूशन एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ेगा जो रिटन एग्ज़ाम होगा, और बैचलर डिग्री हो आपके पास में इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी या फोर ईयर की एम एस सी हो, एम सी हो, eight point five C G P के साथ में एट्टी परसेंट एग्रीगेट मार्क्स हो आपको, सी एफ टी आई वगैरह इंस्टीट्यूशन से हो आपकी, और आपको ट्वेंटी फोर क्रेडिट का comprehensive एग्जाम से पहले कोर्स वर्क जो होता है वो आपको क्लियर करना पड़ेगा। ऐसे ही इन्होंने साइंस डिपार्टमेंट के बारे में बात की है कि आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए फर्स्ट क्लास के साथ में मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में, या आपके six point five C G P A हो। और इसके अंदर भी आपसे मांगा गया है कि आपके पास में गेट या नेट होना चाहिए स्कॉलरशिप के लिए, और यदि किसी के पास में गेट नेट नहीं है तो वो भी ज्वाइन कर सकता है, बट वो सेल्फ फाइनेंस की कैटेगरी में ज्वाइन कर सकता है या पार्ट टाइम की कैटेगरी के अंदर। और यहाँ पर बताया गया है कि जिसके पास में गेट हो या नेट हो, जिन जे आर एफ हो, you ji C J R F हो, जी पैट हो, इंस्पायर फेलोशिप हो, या वो स्पॉन्सर्ड हो किसी आउटसाइड एजेंसी वगैरह से, तो उनको entrance exam देने की ज़रूरत नहीं है। और उनको इंस्टीट्यूशन रिटन एग्ज़ाम देना होगा जो कि इंस्टीट्यूशन फेलोशिप लेना चाहते हैं।
और आपका जो एडमिशन होगा वो इंटरव्यू और रिटन टेस्ट के परफॉर्मेंस के ऊपर होगा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और ऐसे ही इन्होंने पार्ट टाइम कंटेंट के लिए भी अपनी कुछ रिक्वायरमेंट्स बताई है, तो आप ये अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं, बट उनको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी देना होगा। और यहाँ पर पार्ट टाइम की बात करें तो उनको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी मांगा गया है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अलग अलग एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगे गए हैं। और थर्ड पॉइंट की बात करें तो इसके अंदर बताया गया है कि फुल टाइम ऑन फेलोशिप के साथ में, जैसे कि गेट, नेट, जे आर एफ वगैरह, यू जी सी या जी पेट, इसके अंदर उनकी खुद की कोई फेलोशिप मिल रही है उनको यू जी सी वगैरह से, या तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं थर्ड पॉइंट के अंदर। और फोर्थ पॉइंट के अंदर बताया गया है कि फुल टाइम सेल्फ फाइनेंस के लिए यदि वो किसी भी फंडिंग एजेंसी से फेलोशिप नहीं ले रहे हैं बट अपने ही पैसों से PhD करेंगे तो वो भी आवेदन कर सकते हैं। और आगे ऐसे इन्होंने full time part time sponsorship के लिए बात की है और आगे विश्वविद्यालय स्कीम के तहत भी एडमिशन मांगे गए हैं, तो उसके लिए भी रिक्वायरमेंट नीचे लिखी हुई है। और फाइनेंशियल सपोर्ट कैसे मिलेगा विश्वविद्यालय स्कीम के तहत, तो फेलोशिप अड़तीस हज़ार सात सौ पचास रुपये मिलेगी दो साल के लिए, उसके बाद में तिरालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये लास्ट तीन साल के लिए मिलेगी। ऐसे यहाँ पर आगे अलग अलग रिक्वायरमेंट लिखी हुई है और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी दिए हुए हैं यहाँ पर, तो आप अच्छे से रीड आउट कर लीजिएगा इनको। और यहाँ पर सीटों की डिटेल्स की बात करें तो सीट मैट्रिक्स यहाँ पर दी हुई है, full time with institution assistantship के साथ में, ओन फेलोशिप स्पॉन्सर्ड और विश्वविद्यालय स्कीम के साथ में, और पार्ट टाइम के लिए टोटल नाइन्टी सीट्स यहाँ पर बताई गई है, जिसके अंदर ये जनरल कैटेगरी वालों के लिए अड़तीस सीट है, ई डब्ल्यू एस के लिए नौ, एस सी के लिए तेरह, एस टी के लिए छः और ओ बी सी के लिए चौबीस सीट है, जो कि फुल टाइम इंस्टीट्यूट असिस्टेंटशिप के लिए है। और फेलोशिप ऑन फेलोशिप स्पॉन्सर्ड के लिए चौबीस सीट है। विशेष स्कीम के अंदर फुल टाइम के लिए पाँच सीट है और पार्ट टाइम के लिए दो सीट है और पार्ट टाइम के लिए एटीन सीट है। और इसके अंदर विशेष स्कीम के अंदर फुल टाइम के लिए दो सीट जो है वो स्टार्टअप्स वालों के लिए है और फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन है यहाँ पर बताया गया है। और एडमिशन प्रोसीजर भी आगे बताया हुआ है। और यहाँ पर बताया गया है कि जिनके पास में गेट, नेट, जे आर एफ हो, एल एस हो, you ji C, J R F, L S हो, जी पेट हो, इंस्पायर फेलोशिप हो, जो कि किसी आउटसाइड फंडिंग एजेंसी से फेलोशिप लेंगे तो उनको रिटन टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। फर्स्ट पॉइंट के अंदर यही बताया गया है। और अदर सभी कंटेंट को इंस्टीट्यूशन फेलोशिप लेने के लिए entrance exam देना होगा। और आगे फिफ्थ पॉइंट के अंदर बताया गया है कि आपका प्रेजेंटेशन और इंटरव्यू के अंदर जो होगा तो उसके बेस पर ही आपको एडमिशन दिया जाएगा, तो परफॉर्मेंस आपकी अच्छी खासी देखी जाएगी यहाँ पर। सिक्स पॉइंट के अंदर बताया गया है कि जिनके पास में GATE, NET, J R F, U G C, J R F, G PET वगैरह, इंस्पायर फेलोशिप वगैरह नहीं है तो उनका किस प्रकार से रहेगा, तो उनका मिनिमम मार्क्स फोर्टी परसेंट लाने होंगे उनको सिक्सटी में से, और S C S T P W D वालों को इक्कीस मार्क्स लाने होंगे सिक्सटी मार्क्स में से, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर पैटर्न बताया गया है कि एम सी क्यू बेस पर होगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। आगे ऐसे ही कुछ और इन्फॉर्मेशन दी हुई है तो ये आप अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं। और आपको किस प्रकार से अप्लाई करना है तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपको गूगल फॉर्म के द्वारा अप्लाई करना है और आपको सभी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और अच्छे से रीड आउट कर लीजिएगा। यहाँ पर लिंक दी हुई है जिससे आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों लिंक और इस नोटिफिकेशन की लिंक आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगी, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन के अंदर दे देंगे, जहाँ से आप इन सभी फॉर्म्स को फिलअप कर सकते हैं और जो भी ऑनगोइंग फॉर्म है उनको भी देख सकते हैं। और यहाँ पर बोल्ड अक्षरों में लिखा भी हुआ है कि आपको अच्छे से रीड आउट करना है, सभी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स को ध्यान से फिलअप कीजिएगा। और यदि आप अलग फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, एक से ज़्यादा फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, तो आपको सेपरेट एप्लीकेशन फिलअप करनी पड़ेगी। और एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो unreserved O B C non creamy layer E W S के लिए एक हज़ार रुपये फ़ीस है, S C S T P W D content के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस है। और आपको ये फ़ीस किस प्रकार से पेमेंट करनी है तो ये आप ये बैंक अकाउंट के अंदर पे कर सकते हैं या आपको ऑनलाइन पे करनी है तो आप ये रेजर पे पर जाके ये लिंक दी हुई है तो आप इस पर जाके भी अपनी फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। और जो आपको ट्रांजैक्शन आईडी मिलेगी वो आपको एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर फिलअप करना है। तो इसका मतलब आपको पहले पेमेंट करनी है, पेमेंट करने के बाद में जो आपको ट्रांजैक्शन आईडी मिलेगी वो आपको एप्लीकेशन फॉर्म गूगल फॉर्म के अंदर आपको फिलअप करनी है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और यदि कोई पार्ट टाइम से है तो उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी देना होगा। और यदि कोई ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से है तो उनका जो भी सर्टिफिकेट है वो एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बाद का होना चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आपका होगा जो कि होता ही है इंटरव्यू के अंदर। रिजर्वेशन की बात की गई है यहाँ पर, तो ये अच्छे से देख लीजिएगा। और इन्होंने बताया कि जिन्होंने गेट नेट पास किया है रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन के अंदर तो वो टीचिंग असिस्टेंट उनको मिल सकती है। तो ये यहाँ पर ऐसे ही आगे वो कुछ और इन्फॉर्मेशन भी दी है। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो दोस्तों लास्ट डेट इन्होंने उन्नीस मई बताई है और जो भी एलिजिबल कंटेंट होंगे उनकी लिस्ट बाईस मई को आ जाएगी। रिटन टेस्ट जो ऑफलाइन होगा फिजिकल मोड के अंदर वो अट्ठाईस मई को होगा और जो प्रेजेंटेशन के लिए जाएंगे वो अट्ठाईस मई को उनकी लिस्ट आ जाएगी। और प्रेजेंटेशन भी आपका ऑफलाइन मोड के अंदर होगा जो कि अट्ठाईस मई से उनतीस मई के बीच में हो होगा, जो कि पूरे दिन चलेगा आपका। और सिलेक्टेड कंटेंट की लिस्ट तीस मई को आ जाएगी और आपको फ़ीस डिपॉजिट इकतीस मई से सात जून के बीच में करनी है और आपको फिर रिपोर्टिंग करनी है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, वो एक अगस्त को करनी है और आपकी क्लासेस उसके बाद में स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों ये थी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। और दोस्तों आपको क्वेरी है यदि कोई तो आप इस ईमेल पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं P H D admission at the rate N I T Delhi dot A C dot in पर, और फ़ोन नंबर भी दिए हुए हैं, आप इन पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये थी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। आगे दोस्तों ऐसे ही इन्होंने यहाँ पर कुछ चेकलिस्ट बताई है, ये फॉर्म बताया गया है, यहाँ पर फॉर्म भी अटैच किया हुआ है, तो आप इस फॉर्म को अच्छे से देख सकते हैं कि आपके पास में ये ये डिपार्टमेंट है, तो आप टिक कर सकते हैं कि इस डिपार्टमेंट के अंदर मुझे अप्लाई करना है। ये आपके बाद के काम का है। वैसे जब आप एडमिशन लेंगे तो उस टाइम आपको फिलअप करने होंगे ये चीज़ें। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमसे Telegram पर भी जुड़ सकते हैं ऐसे ही phd से रिलेटेड नए अपडेट के लिए।